खुद को राष्ट्रीय पार्टी बनाने की कवायद में जुटी राजद नागालैंड में विधानसभा चुनाव लड़ने को लेकर सारी तैयारी कर रही है। पार्टी ने फैसला किया है कि वो यहाँ छह सीटों पर चुनाव लड़ेगी। इतना ही नहीं, यहाँ राजद ने भाजपा को भारी झटका देने की तैयारी भी की है। दरअसल आपको बता दें कि आगामी 27 फरवरी को नागालैंड में 60 विधानसभा सीटों पर चुनाव होना है, जिसे लेकर 31 जनवरी को अधिसूचना जारी होगी और नामांकन की आखिरी तारीख 7 फरवरी तय की गई है। इस बीच अब खुद को राष्ट्रीय पार्टी बनाने की जद्दोजहद में लगी राजद ने यहाँ छह विधानसभा सीट पर चुनाव लड़ने का निर्णय लिया है। इसे लेकर प्रत्याशियों की सूची भी तैयार कर ली गई है, बस उनका अधिकृत घोषणा किया जाना बाकी है। वहीं आपको बता दें कि इस बात की पुष्टि खुद पार्टी के महासचिव श्याम रजक ने की है। राजद के महासचिव श्याम रजक ने बताया कि राष्ट्रीय जनता दल नागालैंड में छह विधानसभा सीटों पर प्रत्याशी उतारने का निर्णय ली है। इसमें दीमापुर भी शामिल है। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि नागालैंड में कई ऐसे भाजपा के नेता हैं जो राजद में शामिल होना चाहते हैं। उनसे सोमवार को बातचीत की गई है। उन्हें पार्टी के शीर्ष नेता Tejashwi Yadav से मिलवाया जाएगा। Tejashwi Yadav ही पार्टी में किसी को भी शामिल करेंगे, जिसे लेकर Tejashwi Yadav से उन्हीं की मुलाकात करवाई जाएगी। इसके लिए अंतिम निर्णय उनका ही होगा। हालांकि उन्होंने कहा कि इन लोगों के शामिल होने के बाद हो सके तो कुछ सीटों में बढ़ोतरी हो सकती है। फिलहाल अभी छह सीटों पर पार्टी चुनाव लड़ने का निर्णय बना चुकी है। बता दें कि नागालैंड विधानसभा चुनाव को लेकर राजद ने अभी किसी भी दल के साथ तालमेल नहीं किया, लेकिन पार्टी सूत्रों के अनुसार इस बात की संभावना बताई जा रही है कि यहां राजद किसी के साथ तालमेल कर चुनाव मैदान में उतर सकती है। हालांकि राजद और jdu के साथ तालमेल के बारे में पूछे जाने पर राजद नेता ने बताया कि अभी तक jdu के साथ मिलकर प्रत्याशी दिए जाने पर कोई भी बातचीत नहीं हुई है। आपको बताते कि नागालैंड विधानसभा चुनाव को लेकर राजद के तरफ से पूरी स्थिति की जायजा लेने को लेकर कृषि मंत्री कुमार सर्वजीत और भोला यादव को नागालैंड भेजा गया था। इन दोनों ने वहां से एक रिपोर्ट भी तैयार कर मुख्यमंत्री को भेजा। इसके बाद आज राजद के प्रतिनिधि फिर से नागालैंड जा रहे हैं और वहां समीक्षा कर सारी रिपोर्ट Tejashwi Yadav को भेजेंगे। Bureau report, news PR live, Patna.